गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल मैम ने आपको आपकी भाषा अभ्यास बुक का पेज वन और टू करवाया था। आज हम पेज नंबर थ्री करेंगे। इस पेज को करने से पहले मैम आपको संयुक्त व्यंजन के बारे में बताएँगे। संयुक्त व्यंजन संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं? जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मिलने से बनते हैं, उन्हें हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। संयुक्त व्यंजन में जो पहला व्यंजन होता है, वो हमेशा स्वर रहित होता है, इसलिए उसे हम आधा लिखते हैं। और इसके विपरीत दूसरा व्यंजन हमेशा स्वर सहित होता है, इसलिए वो हमेशा पूरा लिखा जाता है। जैसे प्लास्टिक प्लास्टिक में प और स दोनों ही आधे हैं। क्यों? क्योंकि वो दोनों ही स्वर रहित है और वो दोनों ही अपने बाद वाले वर्ण के साथ मिलकर बोले जा रहे हैं, इसलिए वे संयुक्त व्यंजन हैं। अब हम भाषा अभ्यास में से पेज नंबर थ्री करेंगे। इसमें जो पहला प्रश्न दिया गया है वो क्या है? पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्यों में से मोटे काले शब्दों को नीचे लिखिए। पहला वाक्य है, सुपंदी, मुझे प्लास्टिक की चप्पलों की एक नई जोड़ी चाहिए। दूसरा वाक्य, हो गया सत्यानाश। नंबर थ्री, क्योंकि गर्म होने पर पटरियाँ फैलकर लंबी हो जाएँगी। अब इसमें जो आपको मोटे काले शब्द दिखाई दे रहे हैं, वो संयुक्त व्यंजन वाले शब्द हैं। अब इन शब्दों को हमें नीचे दिए गए स्थान पर लिखना है, जैसे प्लास्टिक, सुपंदी, चप्पलों, सत्यानाश, क्योंकि। अब अगला प्रश्न अगला प्रश्न हमारा क्या है? नीचे दिए गए संयुक्त व्यंजन वाले शब्दों के समान तीन तीन शब्द और लिखिए। पहला शब्द है क्योंकि, दूसरा शब्द है चप्पल और तीसरा शब्द है सत्य। अब हमें इन संयुक्त व्यंजनों की सहायता से इनके समान तीन तीन शब्द और लिखने हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है? हमें एक वर्ग पहेली दी गई है। इस वर्ग पहेली में से हमें पहनने वाले कपड़ों के नाम ढूंढकर सामने दिए गए स्थान पर लिखना है, जैसे फ्रॉक, साड़ी, कमीज। तो आपको इन शब्दों को ढूंढना है, कपड़ों के नाम को, और उनके सामने वाले स्थान पर लिखना है। जिनके पास भाषा अभ्यास की बुक है वो इस अभ्यास को अपनी भाषा अभ्यास बुक में करेंगे, और जिनके पास ये बुक नहीं है वो इसे रफ नोटबुक में करेंगे। Thank you.